मेरे प्यारे शिंट यदि आप लोग मैट्रिक इंटर का छात चत्र आये हैं यदि आप लोग को ऍपन सब्क्राइब ये बातों को आप लोग को पता चलेगया क्या center पर इच्छा के निकट आएगा या center पर इच्छा के बाद आएगा और center list सर्थ कब जारी होगा admit card जारी होने से पहले होता है कि admit card के बाद तो मेरे प्यारे शेंट आप लोगों को मैं बता दू कि कभी भी admit card आने के पहले ही center list जारी हो जाती है आखिरकर क्यों जारी हो जाती है ये पूरी बात आप लोग को इस वीडियो में पता चलेगा साथ ही साथ कितना किलो मीटर की रेंज में आपका सेंटर लिस्ट पढ़ने बला है किया आप लोग का एक ही जो है अनुमंडल के अंतरगत आप लोग का एकजाम सेंटर परने बला है या आप लोग को अनुमंडल के बाहर यानि कि कोई का होता है एक ही अनुमंडल में एकजाम पर जाता है या किसी किसी का दुसरे अनुमंडल में एकजाम परता है तो यह पूर जारी किया जाता है तो चलिए हम लोग पूरी जनकारी लेंगे सबसे पहले हम लोग सर्च कर लेते हैं यहां से हम लोग को पूरी जनकारी मिलेगा तो सर्च करने के आद हम लोग इस पर किलिक करेंगे इस पर किलिक करने के आद हम लोग नीव अपडेट पर आएंगे नीव अ यहां पर हम लोग किलिक करेंगे center list पर, center list पर किलिक करने के बाद हम लोग यहां पर देखेंगे, उपर के scroll करेंगे और यहां से संपुन जनकारी हम लोग पराप्त करेंगे, ठीका है, संपुन जनकारी हम लोग यहां से पराप्त करेंगे, आप लोग video में धर्ज बनाए रख कि जिससे आप लोग को पूरी-पूरी जनकारी प्राप्त हो सके, कि center list को आएगा, कितने दिनों बाद आएगा, कर्म भराते भराते आप लोग को center list जारी हो जाती है, तो चली आप लोग को center list जारी होने ही वाला है, बिहार विद्याले परिक्षा समीती दोरा परिक्षा के अंदर जारी हो जाती है परिक्षा के अंदर में आप लोगो को स्कूल का कोड याद रखना पड़ता है क्योंकि स्कूल कोड से ही आप अपना परिक्षा के अंदर जान पाएंगे इस्कूल कोड को सत्थे के अनुसार याद रखे नीचे दिये गए संफुन जनकारी कोड पढ़े कर रहा है कि बिहार भी देले परिक्षा समीत अचानक जारी किया जाता है 2025 परिक्षा का जो परिक्षा के अंदर सबसे पहले आप लोगो district by district आपको पहले portal खुलता है center list का वह portal कैसे कैसे खुलता है मैं इस वीडियो में पूरा बताऊंगा आप लोग लास्त तक बने रहे पूरी जनकारी के साथ बिहार बूर्ट ने जारी किया center list करने के बाद उसने बताता है कि कहाँ पर आपको center परेगा उसी में आप लोग को पता चलेगा center list जारी करने के बाद कि आपके school या college से कितना दूरी पर परिक्षा केंदर यानी की center परा है तो यह पूरी जानकारी आप लोग को बताऊंगा साथ ही साथ आप लोग यहां पर देखेंगे paper cutting यहां पर दिया गया था यदि आप लोग भी अपना परिक्षा के अदर जाज करना चाहते है कि कहां पर आपको पड़ा है तो अफिसेल नोटी जानी नहीं हुआ लेकिन आप लोग को कैसे चेक करना है उसका लिंक आप लोग को नीचे दिये गए है आप लोग उस पर किलिक करके उसके अंतरगत आप लोग जान सकते हैं परिक्षा के अंदर आपके स्कूल या कॉलेज से कितनी दूरी पर होंगे चलिए ये आप लोग को जनकारी है तो परिक्षा के अंदर 25 में बिहार भी देले परिक्षा समीत बताया गया कि सभी चाचत्राओं का अधिक दूरी तय करने में बहुत ही कठिनाई होती है इसलिए बिहार भूट ने 15 से 20 किलो मेटर के अंदर ही परिक्षा के अंदर जारी करने की मंजूरी दी है जिससे कि किसी भी चाचत्राओं को कठिनाई न हो और यात्रा में दिक्कत न हो बिहार भूट पहले बहुत बहुत दूर देता था परिक्षा के अंदर लेकिन अब बहुत सारे चाचत्राओं को दिक्कत होता है जिसके कारण सभी चाचत्राओं का निकट ही यानि की 15 से 20 किलो मेटर के अंदर में ही देता है यह 10 किलो मीटर हो लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा 15 से 20 किलो मीटर दूर होता है वर यह समधाता पटना यह आप लोग को पूरी जनकारी ले लेना यहाँ पर आप लोग को पूरा लिंक दिया गया है और कैसे कैसे चेक करना है वो पूरी जनकारी दिया गया है तो देखिए मैं बताता हूँ आप लोग Google या Chrome पर आ जाना है सर्च कर लेना अपना ये Study syllabus जैसी सर्च करेंगे मेरे प्यारे शेंट हाँ अगर आप लोग नए नहीं हो अगर आप लोग को संपुन जनकारी चाहिए आप लोग संप्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे यहाँ पर सर्च करेंगे ऐसा इंटरफेस आएगा इस पर किलिक कर लेना है और यहाँ पर न्यू अपडेट पर किलिक करेंगे यहाँ से आपको भी हारबोड का कोई भी जनकारी हो, वह अब क्या चीज होने बाला है, पूरी जनकारी, क्योंकि बहुत सारे student का छूर जाता है, कोई ना कोई चीज छूर जाता है, जिसके कारण जनकारी ना होने के कारण ही छूर जाता है, और छूट गया, उसका छूट गया, इसलिए आप लोग subscribe करके इसे लिए आप लोग को मैं बताता हूँ मेरे प्यारे सेंटर कब आएगा यह जनकारी आप लोग को description box में दिया गया है link वीडियो का ही आप लोग चाइनल पर जा करके देख सकते है वाट सब ग्रूप आप लोग जोइन कर लीजे description box में दिया गय टेलीगण पर हम जयन कर लिए और आप लोग खुब HAI को पर हां कि जिए का करते हैं कर्तिर है आप लोग प्रसंद हो करके पड़े। जिससे आपका result जो है बहुत ही बेतर आएगा यदि आप लोग अभी हस करके पढ़ते है तो आप लोग हस करके result देखेंगे अगर आप लोग हस करके नहीं पढ़ते तो रो करके result देखना परेगा यानि कि हसते हसते पढ़ लेना है हसते हसते result भी देख लेना है मेरा यही कहन तो आप लोग घंसते रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ते रहे, लिखते रहे और आप लोग नहीं नहीं होते हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस किजिए और मिलते आप लोगों असाथ, नेक्स्ट डुडियों में इतना यह पर मेरे प्यासिन मिलते हैं इतना ही पर जय हिंद जय भारत